नमस्कार दोस्तों, Shorthand Guruji YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम Allahabad high court Stenographer grade three की vacancy के बारे में, जो इसका Job Profile होता है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मैंने बताने की कोशिश की है जो आप जानना चाहते हैं। जैसे जॉब नेचर हो गया, कि आप किस टाइप की जॉब इसमें होती है, क्या करना पड़ता है इसमें, salary क्या मिलती है, आपकी ऑफिस की टाइमिंग क्या होती है, वर्कलोड कैसा रहता है, dress code क्या होता है, यानी कि आपका ड्रेस कैसा रहेगा, और साथ ही में इसमें promotion का आगे कैसे चांसेस होता है कि promotion किस किस ग्रेड पे पे होता है, promotion के बाद आपको कहाँ पे काम करना पड़ता है। साथ ही अगर आपका Allahabad High Court के थ्रू Stenographer में सिलेक्शन होता है तो आपकी पावर क्या रहेगी। इसके साथ साथ एक बहुत ज़रूरी चीज़ की जो सर्टिफिकेट इसमें माँगता है हाई कोर्ट में, वो सर्टिफिकेट हमारा कहाँ से बनेगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। अंत तक बने रहिए हमारे साथ, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोग को ये लग रहा है कि Allahabad High court Stenographer नाम लिखा हुआ है तो आप लोग जब सेलेक्ट होंगे तो Allahabad High Court में सेलेक्ट हो जाएंगे एज ए Stenographer, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Allahabad High Court में Stenographer का कोई भी पद नहीं होता है। आपकी जॉब जब लगेगी, जब आप सिलेक्ट होंगे तो प्रत्येक ज़िले में जो अधीनस्थ न्यायालय होते हैं वहाँ पे जो जज होते हैं आप उनके स्टेनो लगेंगे। आपको काम ये करना होगा, यहाँ पे अगर हम मेन काम की बात करेंगे तो वहाँ के जो जज हैं वो जितने भी जजमेंट हैं वो आपको अपने पास बिठाकर बोलेंगे, आपको उनको स्टेनो में टाइप करना होगा। उसके बाद स्टेनो में लिखना होगा, सॉरी स्टेनो में लिखने के बाद आप उसको हिंदी में टाइप करेंगे। अगर आप इंग्लिश Stenographer हैं तो उसको इंग्लिश में टाइप करेंगे। उसके बाद जज साहब से चेक करवा के उसको फाइनली सबमिट करेंगे। ये आपका मेन काम है, इसके अलावा आपका कोई काम नहीं होता है। लेकिन जज साहब चाहें तो आपसे एक्स्ट्रा काम करवा सकते हैं। जैसे जजमेंट के अलावा भी अगर कोई टाइपिंग मटेरियल वो देना चाहें तो आपको वो भी टाइप करके देना पड़ेगा। अगर हम बात करें क्लर्क से Allahabad High Court group C की जो vacancy होती है उससे Stenographer की बात करें तो काम और रिस्क दोनों बहुत कम होता है। क्लर्क का काम थोड़ा ज़्यादा पेचीदा होता है, थोड़ा ज़्यादा रिस्की होता है और थोड़ा ज़्यादा सिरदर्द भरा भी होता है। लेकिन यहाँ पे स्टेनो का काम क्लर्क के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा इजी होता है। यहाँ इजी मैं वैसे नहीं बोल रहा हूँ, मैं कंपेयर कर रहा हूँ क्लर्क से, उसके बाद बता रहा हूँ। और रिस्क भी क्लर्क के कंपैरिजन में काफ़ी कम रहता है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन जो आजकल सबसे ज़्यादा लोग सुनना चाहते हैं कि पावर क्या होगी, अगर हमारी हाई कोर्ट के थ्रू जॉब लगी है तो पावर है कि नहीं है। तो देखिए, इसमें पावर ऐसी कुछ नहीं है, आप जज के साथ सीधा कनेक्टेड रहेंगे, आपकी यही सबसे बड़ी पावर है। और ऑफिशियली आधिकारिक तौर पे आपको ऐसी कोई भी पावर सरकार द्वारा नहीं प्रोवाइड कराई जाती है।
इसके बाद हम बात करेंगे salary की। तो Stenographer की जो salary होती है वो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की होती है। अगर हम टोटल इन हैंड salary की बात करें तो वो सिटी के अकॉर्डिंग अलग जगह वेरी कर सकती है, लेकिन पैंतीस से चालीस हज़ार जो वर्तमान salary है वो आपकी आती है। पैंतीस बस ये मान लीजिए कहीं कहीं, बाकी अड़तीस से चालीस हज़ार रुपये इन हैंड salary आपको मिलती ही है वर्तमान में। क्लर्क जो है वो पब्लिक से, एडवोकेट से, पुलिस से, सभी लोगों से मिलजुल कर उसका काम होता है, क्योंकि क्लर्क की अलग अलग पोस्ट होती है और स्टेनो जो है वो सिर्फ अपने जज का ही काम करता है, सिर्फ जज से ही कनेक्टेड रहता है। ये चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। टाइमिंग इसकी वही होती है दस बजे से पाँच बजे तक, लेकिन आपको अपने जज से पहले पहुंचना होता है। ऑफिशियली टाइमिंग दस से पाँच है और आपको पता है कि प्रत्येक सरकारी विभागों में टाइमिंग दस से पाँच जो होती है, लेकिन कभी आपको काम पड़ेगा तो बिल्कुल आप छः बजे सात बजे तक भी काम कर सकते हैं, लेकिन इसके चांसेस बहुत कम होते हैं, खासकर कि Stenographer के लिए। क्लर्क के लिए तो कभी-कभी हो भी सकता है, लेकिन स्टेनो बेसिकली बहुत कम चांसेस हैं कि ओवर टाइम इसको करना पड़ जाए। dress code की बात करें तो वाइट शर्ट आपका रहेगा, ब्लैक पैंट रहेगी, ब्लैक शूज़ रहेगा, ब्लैक कोट रहेगा और ब्लैक टाई रहेगी। तो एज अ स्टेनो आप यूनिफॉर्म वाली जॉब चाहते हैं तो ये एक बढ़िया जॉब है। यूनिफॉर्म में, इसी यूनिफॉर्म में आपको कोर्ट में जाना होगा और यही सेम यूनिफॉर्म क्लर्क की भी होती है, तो आप लोग इसको भी जान लीजिएगा। leaves की अगर हम बात करें तो आप लोग को पता ही होगा कि कोर्ट में leaves बहुत ज़्यादा मिलती हैं। सबसे पहले तो जैसा कि बाकी ऑफिसेज में होता है कि संडे ऑफ रहता है, साथ में सेकंड सैटरडे ऑफ रहता है। समर वैकेशन जो होता है तो जून में दस दिनों की छुट्टी मिलती है। विंटर वैकेशन में दिसंबर में सात दिनों की छुट्टी मिलती है। कैजुअल फोर्टीन होती है पर ईयर, यानी चौदह छुट्टियां आप ले सकते हैं पूरे साल भर में। अर्न लीव जो होती है वो थर्टी होती है पर ईयर, यानी जो आपकी salary कटेगी उस तरीके से आप थर्टी leaves ले सकते हैं पर ईयर में। और मेडिकल लीव आप पूरे सर्विस में, आपकी जो पूरी लाइफ टाइम सर्विस होगी उसमें आप थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ यानी पूरे एक साल का मेडिकल लीव भी ले सकते हैं। अब इसकी promotion से बात, promotion की बात करने से पहले आप लोग को एक बात ये बता दूं कि इसमें मिनिमम वन बाई फोर यानी कि एक चौथाई जो पद हैं Stenographer के अधीनस्थ न्यायालय के अंतर्गत, उसमें एक बटे चार कम से कम इंग्लिश आवश्यक है। उसके अलावा आप एक बटे तीन हिंदी से भर सकते हैं, यानी मिनिमम एक चौथाई पच्चीस परसेंट टोटल पद का आपका होना चाहिए इंग्लिश स्टेनोग्राफी का। तो इसका मोटा-मोटा ये मतलब है कि हिंदी Stenographer के पद ज़्यादा होते हैं, इंग्लिश Stenographer के पद कम होते हैं। और अगर आपको दोनों आता है फिर तो क्या ही बात है। promotion की बात करें तो सबसे पहले आप जब सेलेक्ट होंगे तो आपको पता है आप grade-3 में सेलेक्ट होंगे, जिसमें आपकी salary अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की रहेगी। फिर आपका promotion होगा कुछ दिनों बाद तो आप grade-2 में जाएंगे, जिसमें आपकी salary डायरेक्ट जंप करेगी।
बयालीस सौ ग्रेड पे पे, और उसके बाद आपका promotion ग्रेड वन पे हो जाएगा, फिर आपका छियालीस सौ ग्रेड पे की जॉब हो जाएगी। लेकिन आप लोग ये जानिए कि अगर आप Allahabad High Court के थ्रू किसी भी अधीनस्थ न्यायालय में एज अ Stenographer सेलेक्ट होते हैं तो आपके रिटायर होने तक आपको सिर्फ Stenographer ही रहना होगा। आपके जज चेंज हो सकते हैं, यानी कि आप दूसरे जज के मैक्सिमम आप promotion होते होते हो सकता है डिस्ट्रिक्ट जज के आप डायरेक्ट कोर्ट में पहुंच जाएं, आप उनके स्टेनो लग जाए, बस यही आपका बेस्ट है, आपका यही जो है बेस्ट promotion हो सकता है। लेकिन आप हाई कोर्ट में कितना भी promotion ले लेंगे आप नहीं पहुंच पाएंगे। अब सबसे ज़रूरी बात कि Allahabad High court Stenographer में जो सर्टिफिकेट मांगा जाता है, भले ही हम स्किल टेस्ट क्वालिफाई करते हैं, उसमें मार्क्स मिलते हैं, फिर भी सर्टिफिकेट मांगा जाता है, तो वो कहाँ से बनेगा? तो देखिए, अगर आप ऑनलाइन शॉर्ट हैंड सीखे हैं या खुद से बुक से शॉर्ट हैंड सीख लिए हैं, आप शॉर्ट हैंड अच्छा कितना भी कर लेते हैं, ठीक है, फिर भी आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर देना पड़ेगा। तो आपके आसपास कोई भी इंस्टीट्यूट हो जहाँ आपने सीखा हो, वहाँ पे अगर वो रजिस्टर्ड है गवर्नमेंट, ऐसा नहीं कि बस वैसे ही सिखा रहा है कोई अपने घर पे खोल के वैसे ही एक दो बच्चों को, मतलब वो संस्था रजिस्टर्ड होनी चाहिए तो भी वो आपको सर्टिफिकेट बना के दे पाएगी। और अगर वो सर्टिफिकेट देती है, रजिस्टर्ड संस्था है, तो बिल्कुल वो सर्टिफिकेट वहाँ पर मान्य होता है। तो पता होगा कि हिंदी Stenographer के लिए अस्सी शब्दों प्रति मिनट का सर्टिफिकेट वहाँ पे मांगा जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतनी जानकारी। अगर वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और इसी तरीके की और भी वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को आपको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।